karwa chauth 2021 में कब है, किस दिन है, किस तारीख को है, कैसे पूजा की जाती है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, क्या क्या सामग्री आपको चाहिए पूजन के लिए, क्या महत्व और मान्यताएं हैं, आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी मैं आप लोगों को देने वाली हूँ। तो इससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel super ideas पर, जहां पर मैं आप लोगों के लिए व्रत, तीज, त्योहार से जुड़ी बहुत सारी वीडियोस लेकर आती हूं। तो आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं करवा चौथ की। करवा चौथ हिंदू धर्म का प्रमुख त्योहार है जो सुहागिन महिलाओं के लिए विशेष महत्व रखता है। पंचांग के अनुसार हर वर्ष कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है करवा चौथ का पर्व। इस दिन विवाहित स्त्रियां अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत करती हैं। करवा चौथ का व्रत अत्यंत कठिन होता है, जिसे निर्जल रहकर ही पूरा किया जाता है। इस व्रत के दौरान सौभाग्यवती स्त्रियां सूर्योदय से चंद्रोदय तक का व्रत पालन करके अपने पति की हर अनिष्ट से रक्षा एवं स्वस्थ व दीर्घायु जीवन की प्रार्थना करती हैं। करवा चौथ को मुख्य रूप से हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात आदि राज्यों में श्रद्धा भाव से मनाया जाता है। करवा चौथ के पावन व्रत को सुहागिन महिलाओं के साथ कुंवारी कन्याएं उत्तम वर की प्राप्ति के लिए रखती हैं। इस व्रत को पूरे देश के विभिन्न हिस्सों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है, लेकिन सभी स्थानों पर करवा चौथ के व्रत का महत्व, पालन करने के नियम और परंपराएं लगभग एक समान है। करवा चौथ के व्रत को कर्क चतुर्थी के नाम से भी पुकारा जाता है। कई बार करवा चौथ को संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी मनाया जाता है। इस दिन भगवान भक्तजन भगवान गणेश का व्रत करते हैं। करवा चौथ की पूजा और मुहूर्त के बारे में जानें तो इस बार इस साल करवा चौथ का व्रत 24 अक्टूबर यानी कि रविवार को मनाया जाएगा। शाम को जो पूजा का मुहूर्त है वो है पाँच बज के अड़तीस मिनट से शाम के छह बज के छप्पन मिनट तक। चंद्रोदय का समय है आठ बज के ग्यारह मिनट। चतुर्थी तिथि शुरू होगी तीन बज के एक मिनट पर रात के 24 अक्टूबर से। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी सुबह पाँच बजकर बयालीस मिनट पर, यानी कि शाम के तीन बजे से शुरू होकर अगले दिन सुबह पाँच बज के बयालीस मिनट तक होगी। लेकिन व्रत कब रखा जाएगा? 24 अक्टूबर को रविवार के दिन। इस बार का करवा चौथ आखिर क्यों खास है? हर वर्ष करवा चौथ पर एक विशेष संयोग बनता है, तो इस बार हिंदू धर्म के पंचांग के अनुसार रोहिणी नक्षत्र में करवा चौथ का चांद निकलेगा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस नक्षत्र में करवा चौथ का व्रत रखना शुभ होता है। इस नक्षत्र में चंद्र दर्शन करने से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है।
तो क्या क्या नियम है करवा चौथ के, वो देख लेते हैं। करवा चौथ का व्रत सूर्योदय से पहले ही आरंभ हो जाता है और चांद निकलने के बाद चंद्रमा के दर्शन के पश्चात ही इस व्रत को तोड़ा जाता है। संध्या काल में चंद्रोदय से एक घंटा पूर्व संपूर्ण शिव परिवार भगवान शिव, मां पार्वती, नंदी जी, श्री गणेश और भगवान कार्तिकेय की पूजा करने की परंपरा है। पूजा करते समय देव प्रतिमा का मुख पश्चिमी दिशा की ओर होना चाहिए और व्रती को पूर्व की तरफ मुख करके बैठना चाहिए। करवा चौथ का व्रत रखने वाली सुहागिन महिलाओं को उनकी सास सरगी बनाकर देती है। सरगी का रिवाज हर जगह हर किसी के घर में नहीं है। अगर आपके घर में आपने शुरू किया है सरगी का सिस्टम या आपके घर में चलता आ रहा है तो आप सरगी ले सकते हैं। तो सरगी में एक थाली के अंदर खाने की चीजें रखी जाती हैं जो सास द्वारा उनकी बहू को दी जाती हैं। सूर्योदय से पहले सरगी को खाकर करवा चौथ के निर्जला व्रत की शुरुआत की जाती है और रात में चांद देखने के बाद ही व्रत को तोड़ा जाता है। सरगी की थाली में ऐसी चीजें रखी जाती हैं जिसे खाने से भूख प्यास कम लगती है। यदि सास साथ में नहीं है तो वो आपको पैसे भिजवा सकती हैं जिससे कि आप अपने लिए सरगी का सामान ले सकती हैं। अगर सास नहीं है तो फिर आप मतलब मान लीजिए आपकी सास की डेथ हो गई है तो कोई भी घर में बड़ा बुजुर्ग आपको दे सकता है या फिर आप खुद ही अपने सरगी की तैयारी तैयार कर सकते हैं। इसमें मुख्य रूप से सुहाग की चीजें, कपड़े, फेनी, फल, सूखे मेवे, नारियल, ये सब शामिल होता है। अब बात करते हैं कि करवा चौथ की पूजा के लिए आपको किन-किन सामग्री की जरूरत पड़ती है। करवा चौथ के लिए आपको गंगा जल, पानी का लोटा, दीपक, चंदन, अगरबत्ती, रोली, फूल, कच्चा दूध, अक्षत, देसी घी, दही, चीनी, शहद, हल्दी, चावल, मिठाई, चीनी का बूरा, चुनरी, चूड़ी, मेहंदी, कंगा, बिंदी, महावर, सिंदूर, बिछुआ, गोरी बनाने के लिए पीली मिट्टी या लकड़ी का आसन, आठ पूरियों की अठावरी, छलनी, हलवा और दक्षिणा। बेसिकली अगर मैं बात करूं तो आप भगवान जी को पंचामृत की स्नान करवा सकते हैं, तो उसके लिए पंचामृत का सामान। आपके घर में अगर सास को जो थाली दी जाती है तो उसके लिए जो भी सामान होगा, उनके कपड़े, उनको गहने, पैसे जो भी आप देंगे, और आपके खुद के लिए सोलह श्रृंगार की वस्तुएं और नए कपड़े। इसके साथ ही कई जगहों पर मीठी और फीकी पूरी बनती है तो वो आप, या फिर आठ पूरियों की अठावरी, हलवा, दक्षिणा, जो भी आपके घर में खाना बनता है वो आप रखेंगे। व्रत करने की विधि क्या है? प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर पूजा स्थान की साफ सफाई करें। इसके पश्चात सास द्वारा दी गई सरगी का सेवन करें। अगर आपके यहाँ पर सरगी का सेवन नहीं होता है तो आप इस स्टेप को छोड़ दीजिए। अब भगवान का पूजन करने के बाद व्रती को निर्जला व्रत का संकल्प लेना चाहिए।
इस व्रत को सदैव संध्या के समय सूरज सूरज अस्त होने के बाद चांद के दर्शन करके ही तोड़ना चाहिए। इस दौरान जलपान नहीं किया जाता, ना ही कुछ खाया जाता है, ना ही कुछ पिया जाता है। चांद के दर्शन करने के बाद ही पति जब अपनी पत्नी को पानी पिलाता है तो व्रत पूरा माना जाता है। संध्या होने पर एक मिट्टी की वेदी पर सभी देवी देवताओं की स्थापना करनी चाहिए। इस पूजा में 10 से 13 करवे मिट्टी से बने हुए विशेष कलश को रखा जाता है या आप एक भी रख सकते हैं। पूजा की सामग्री के रूप में आप दीप, धूप, चंदन, सिंदूर, रोली आदि को थाली में रखें। इस पूजा में प्रयोग होने वाले दीपक में पर्याप्त मात्रा में घी भरें, जिससे कि वह काफी समय तक चलता रहे। पूजा पूर्ण होने के बाद चंद्रमा उदय से करीब एक घंटे पहले पूजा को आरंभ करना चाहिए। बेहतर होगा घर की सभी महिलाएं एक साथ पूजा संपन्न करें। तो किसी के यहाँ पर सुबह भी पूजा होती है और ज़्यादातर शाम को पूजा होती है, तो आप चार बजे, पाँच बजे या छः सात बजे जब भी आपको पूजा होती है आपके यहाँ पर आप पूजा करें। इस पूजा के दौरान प्रत्येक व्यक्ति को करवा चौथ व्रत कथा सुननी चाहिए और सुनानी चाहिए। इस दिन चंद्रमा के दर्शन छलनी की मदद से करने चाहिए। साथ ही दर्शन के बाद अर्घ देते हुए चंद्र पूजन करना चाहिए। करवा चौथ के दिन चंद्र दर्शन के पश्चात बहू द्वारा अपनी सास को थाली में सजाकर मिठाई, फल, मेवे, रुपए, वस्त्र आदि देकर उनके पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए। सामग्री मैंने आपको पहले ही बता दी है क्या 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 सामग्री चाहिए। तो ये थी दोस्तों आप लोगों के लिए करवा चौथ के व्रत के बारे में क्या तिथि है, क्या महत्व है, सरगी क्या होती है, क्या क्या सामग्री चाहिए और कैसे व्रत को रखा जाता है। आज की इस वीडियो में मैंने आप लोग के लिए सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी है। करवा चौथ से लिए कोई भी अगर आपके मन में डाउट, कोई भी आपके मन में क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक इसी तरीके से आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया, लाइक नहीं किया तो शेयर लाइक करें। आप मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much, bye bye, take care.